पर्यावरन संद्रक्षन और प्रदूशन से निपटने के लिए आज इलेक्ट्रिक वाहन बेहत कारगर साबित हो रहा है। इसके लावा इलेक्ट्रिक वाहन इको फ्रेंडली का भी एक बहतरीन उदाहरन बन रहा है। इसे के मदिने ज़र अब धीरे-धीरे लोग एलेक्ट्रिक वहन के और अपना कदम बढ़ा रहे हैं। दूसरी और ये अब एक बहतर करीर के तोर पर वी उभर कर सामने आ रहा है। आज की युवापीडी को इलेक्टिक वाहन के और करियर के तौर पर एक बहतर दिशा प्रदान करने के लिए इसके गुर भी सिखाय जा रहे हैं इसमें शुमार है दिल्ली के बादली स्थित वीकल टेकनलोजी इंस्टिक्यूट यह संस्थान वीकल टेकनलोजी में मोडिफाइब वीकल के साथ साथ इलेक्टोनिक वीकल की ट्रेनिंग भी स्टूडेंट्स को प्रदान करा रहा है वद्म यहां पे बताया गया है दो अरुटि Dartmouth यहां ब 11 कि फिकार रहे हैं कि जैसा कि हम बहुंद शुक्र नायूट आफ कि ऑचैब बढूर टाइम लगता है इस डूबभ और सो चार और 5 साल का ओष्ष को था यह हमें ताम कrem आइं कम से कम बजट में अच्छे से अच्छी नॉलिज और प्रोवाइड कर रहे हैं जिसमें कि हमें इवी भी सामिल करवाया गया जिसका स्कोप आगे चलके बहुत ज्यादा है जैसा कि हमें डीजल पैट्रोल से सिफ्ट हो कि एलेक्ट्रिक वेट वह एलेक्ट्रिक इनर्जी पर ह रहे हैं जिसमें इलेक्ट्रिक वेकल्स का बहुत बड़ा है जिसमें इलेक्ट्रिक वेप्रोफ का मिनार्वन दीटी करते हूँ सतमें मुझे परस्टैलिटी डवलाइड नाॉलज भी फेज, आफ्ट प्रोवाइड की जाती है और साथ ही साथ मैं यहाँ पर अपने करियर को लेकर आगे प्राइमरी टीचर के लिए ट्रेनिंग कर रही हूँ आफ्टर मैं कोर्स कंप्लिटिट मैं यहां से फिर टीचिंग के लिए क्या बेबल हो जाओंगी और मेरी परसनल जॉप लग जाएगी टीचिंग में यहां पर खास बात यह है कि इंजीनरिंग के साथ साथ प्राइमरी टीचर टेनिंग, परसनलिटी डेपलप्मेंट, कंप्यूटर कोर्सेज आदी यहां पर करवाय जा रहे हैं यहां पर देश की अलग-अलग नामचीन कंपनियों से अधिकारी पहुंचते हैं और बच्चों को टिप्स भी देते हैं साथ ही जो बच्चे इंटर्व्यू में सफल होते हैं उन्हें नामचीन कंपनियों में काम करने का सुनहरा मौका भी दिया जाता है आपको बता दे कि इस संस्थान में दिली सही देश के कोने-कोने से युवा यूनर सीखने के लिए आते हैं संस्थान की खास बात ये है कि संस्थान गरीब और मध्यमबर्ग को रोजगार मोहिया करवाने में बेहद ही कारगर साबित हो रहा है शायद इसी का पहिणाम है कि यहां से सीखे हुए युवा अलग अलग संस्थानों में अपने हुनर का लोहा मनवा रहे हैं और साथ ही काम्याबी की नई इभारत लिखने का काम कर रहे हैं जैसा कि आप आजकल देख रहे हैं कि पॉल्यूशन कितना बढ़ता जा रहा है तो उसके रिगार्डिंग प्रधानमंत्री मोधी जी ने भी और बहुत सारी कंट्रीज के जो प्रधानमंत्री रहे हैं या प्रेजिजेंट रहे हैं सबने निकाली है कि पेट्रोल डिजल से इतना भी पॉल्यूशन हो रहा है उसको कर्णवर्ट किया जाएगा इवी में इवी यानि इलेक्रिकल वाहिकल जो बैट्री से गाड़ी चलेगी जिससे ना तो आपका पैट्रोल यूज होगा और पॉल्यूशन में भी बहुत गिरावत आएगी तो यह पोर्स हमने सबसे बड़ी जो सही बात है जो अच्छी बात है वो यह है कि इस में बच्चे को हम 100% जॉटी लिखित में दे रहे हैं पर हमने एक नया कोर्स अट वीटेक इंस्ट्थूट पर हमने एक नया कोर्स शुरू किया है इस प्रामरी टीचर ट्रेनिंग कोर्स जिसमें हम बच्चों को लड़कियों को बैसिकली लड़कियों को बैसिकली हम ट्रेनिंग प्रोवाइड कर रहे हैं जिसके साथ साथ हम बच्चों को उनकी परसनलिटी डवलपेंट पे काम किया जाएगा English Communication Skills को improve किया जाएगा और आज के टाइम में बिना computer के कोई भी काम नहीं होता है इसलिए हम उनको साथ के साथ इसी कुफीस में computer का course भी free कराएंगे Because of that, these are the girls जिसमें कि हम अपनी लड़कियों को self-defense का course भी provide करा रहे हैं जिससे कि हमारी जो विधारती है, जो हमारी student है, जब वो आगे school में जाए, पढ़ाने जाए तो वो आप आत्म निर्बार हो और सुरक्षित हो Hyundai company, MG, मारूति Suzuki, Skoda, Mercedes इन जैसी companies में बच्चों की internship और placement करवाती हूँ मैंने 20 बच्चों की placement करवा चुकी हूँ, जो की मारूति Suzuki company में भी हुई है, Hyundai company में भी हुई है और Skoda company में भी हुई है, दो बच्चों की जिसमें बच्चे के उपर depend करता है, बच्चा किस तरीके से interview को face करता है हमारा काम है बच्चों को पढ़ाना और interviews के लिए बेजना, आगे का काम बच्चे का होता है एक बार बच्चा interview clear नहीं कर पाए हम दुबारा बेजेंगे, दुबारा नहीं कर पाए है तीसरी बार बेजेंगे हमारा main यही उदेश्या है बच्चे के लिए कि हम lifetime उसके साथ है ऐसा नहीं है, हमने faceally बच्चे को पढ़ाया और एक ही बार में अगर बच्चा नहीं होता तो हमारी guarantee नहीं है हमारी lifetime की shorty है बच्चे के लिए कि बच्चे की job हम ही लगा के देंगे और ऐसा नहीं है कि एक जगा बच्चे की job लगवा दी तो अगर बच्चे को कोई better opportunity आती है तो हम किसी और company में बच्चे को place करते हैं वो बच्चे के उपर depend होता है कि बच्चे में क्या caliber है